Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। वैसे तो भारत और चाइना के बीच में रिलेशन ऑलमोस्ट टेंस ही रहते हैं, लेकिन ये रिलेशन और भी खराब हो जाते हैं जब चाइना के प्रेसिडेंट बनते हैं शी जिन और भारत के प्राइम मिनिस्टर बनते हैं मिस्टर मोदी। जिन एक्सपर्ट्स का भारत और चाइना के रिलेशन के बारे में अच्छा समझ है, उनका ये मानना है कि प्रेसिडेंट शी भी चाहते हैं कि वो अपने आप को या चाइना को ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे एज एन लीडर की तरह प्रेजेंट करें, और पीएम मोदी का भी कुछ ऐसा ही एम्बिशन है। और अगर आप बहुत ही न्यूट्रल रह के देखते हैं या सोचते हैं तो आपको ये गलत भी नहीं लगेगा। हर देश यही चाहता है कि वो अपने आप को ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे एज एन लीडर की तरह प्रेजेंट करें। इसी बीच हमारे पास एक न्यूज आता है जहां पे ये बताया जाता है कि Siachen Glacier के आसपास Chinese Construction कर रहा है। Siachen Glacier का इंपॉर्टेंस चाइना के लिए क्यों है, हम इस वीडियो में कुछ मैप की मदद से जानेंगे। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। भले चाइना और भारत के बीच में रिलेशन अच्छे नहीं है, लेकिन फिर भी हमारा अटेम्प्ट ये रहेगा कि हम चीजों को बहुत ही न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से रह के देखें और हम समझे कि हमारा दुश्मन देश हमसे कितना आगे है या कितना पीछे है। इसी के साथ एक चीज और मैं याद दिला दूं कि जहां जहां ब्रिटिशर्स ने रूल किया है वहां वहां पे बॉर्डर डिस्प्यूट है, ना कि भारत और चाइना के बीच में, बल्कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में या पाकिस्तान और भारत के बीच में। तो बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि चाइना और भारत के बीच में जो बॉर्डर डिस्प्यूट है, इसके पीछे एक जो बहुत बड़ा जिम्मेदार देश है वो है इंग्लैंड। Siachen Glacier के पास पड़ता है Shaksgam Valley और एग्जैक्टली इसी जगह पे Chinese Construction कर रहा है, जिसको कि गवर्नमेंट ऑफ India स्पेसिफिकली हमारे फॉरेन अफेयर्स ने काफी स्ट्रॉन्ग तरीके से ऑब्जेक्ट किया और कहा कि जिस तरीके से Pakistan-occupied Kashmir में Chinese Construction कर रहा है ये कहीं से भी एक्सेप्टेबल नहीं है और ये कहीं ना कहीं भारत और चाइना के रिलेशन को और भी खराब करेगा। Shaksgam Valley Pakistan-occupied Kashmir का हिस्सा है। अगर आप चीजों को बहुत ही ऑनेस्ट तरीके से देखते हैं और समझने का कोशिश करते हैं तो आपको एक चीज मालूम पड़ेगा कि दुनिया में कोई भी देश कभी भी ये नहीं चाहेगा कि उसके दुश्मन देश खास करके बॉर्डर के आसपास इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करे। तो जब भी Bharat line of actual control के आसपास इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करता है तो चाइना उस चीज को बढ़ चढ़कर अपोज करता है। वहीं पे अगर किसी भी तरीके से अगर China line of actual control के आसपास इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करता है तो भारत उस चीज को काफी स्ट्रॉन्ग शब्दों में उसे कंडेम करता है। तो कहने का मतलब है कि भारत भी चाइना को कंडेम करता है और चाइना भी भारत को कंडेम करता है। इसी बीच बीते 10 सालों में जिस तरीके से लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के आसपास इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हुआ है, ये कहीं ना कहीं चाइना को डेफिनेटली परेशान करता है। तो अगर हम इस चीज को चाइना के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो चाइना कभी भी नहीं चाहेगा कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के आसपास बढ़ चढ़कर डेवलपमेंट हो, और यही कुछ सोच रहता है भारत का भी। लेकिन इसी के साथ हमें एक चीज और भी मानना पड़ेगा कि चाइनीज साइड में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हमसे ज्यादा है, लेकिन दूसरी तरफ जितने कम समय में भारत ने लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के आसपास इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया है, उस स्पीड को, उस पेस को देख के चाइना काफी ज्यादा शॉक्ड है। इस मैप की मदद से हम कुछ हिस्टोरिकल बातों को जानेंगे और समझेंगे। सो 1950।
के आसपास से ही भारत और चाइना के बीच में जो भी बॉर्डर को लेके अग्रीमेंट था, चाइना उन सारे अग्रीमेंट्स को मानने से इनकार करना शुरू कर देता है। एज ए रिजल्ट क्या होता है कि 1962 में भारत और चाइना के बीच में वॉर होता है। हालांकि भारत और चाइना के बीच में वॉर के पीछे और भी बहुत सारे कारण थे जिसको कि इस वीडियो में समेट पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। और उसके बाद इस एरिया के बारे में हम सभी को पता है कि ये Kashmir का वो हिस्सा है जो पाकिस्तान इलीगल तरीके से ऑक्यूपाई कर रखा है। तो बहुत सारे जो डिफेंस एक्सपर्ट हैं उनका ये मानना है कि Siachen Glacier के आसपास चाइना इसलिए भी कंस्ट्रक्शन कर रहा है ताकि वो चाहता है कि Pakistan-occupied Kashmir से होते हुए वो रोड कंस्ट्रक्शन करे जो कि डायरेक्टली पाकिस्तान के ऑलमोस्ट सभी एरियाज को टच करे, खास करके बलूचिस्तान प्रोविंस को। और चाइना का बलूचिस्तान के पीछे बहुत सालों से नजर है क्योंकि वो काफी मिनरल रिच एरिया है और पाकिस्तान का जो सबसे गरीब या सबसे इग्नोर्ड एरिया है वो भी बलूचिस्तान है। उसके बाद अगर बात किया जाए तो 1950 के आसपास चाइना और पाकिस्तान के बीच में रिलेशन कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं थे। कहने का मतलब है खराब भी नहीं थे लेकिन वो अच्छे भी नहीं थे। लेकिन जैसे जैसे भारत और चाइना के बीच में रिलेशन खराब होते हैं, पाकिस्तान काफ़ी क्लोज जाना शुरू कर देता है चाइना का। इसी बीच क्या होता है कि 1962 में भारत और चाइना के बीच में वॉर होता है, जिस वॉर के बाद चाइना ऑफिशियली ये डिक्लेयर करता है कि अक्साई चिन उसका ही हिस्सा है। तो ठीक इसी चीज़ को देखते हुए पाकिस्तान को लगता है कि उसे और भी नज़दीकी बढ़ानी चाहिए चाइना के साथ में। एज अ रिजल्ट क्या होता है कि 1963 में चाइना और पाकिस्तान के बीच में एक डील साइन होता है जिसके तहत Kashmir का हिस्सा चाइना को टेम्पोरली दे दिया जाता है। और उसी अग्रीमेंट में ये साफ-साफ लिखा हुआ है कि जब भारत और पाकिस्तान के बीच में Kashmir का इशू रिजॉल्व हो जाएगा तो उसके बाद जिसके हिस्से में Kashmir आएगा चाइना उस देश के साथ बात करेगा और अपने जो बॉर्डर ट्रीटी है उसको देखेगा और समझेगा। तो कहने का मतलब है कि कहीं ना कहीं चाइना को ये मालूम पड़ चुका था कि भारत और पाकिस्तान के बीच में जो Pakistan-occupied Kashmir का मसला है ये कहीं से जल्दी रिजॉल्व होता हुआ दिख नहीं रहा था। एज अ रिजल्ट वो बढ़ चढ़कर पाकिस्तान के साथ अग्रीमेंट करते हैं और पाकिस्तान भी चाइना को खुश करना चाहता है, जिसके तहत वो Kashmir के एक हिस्से में चाइना को एंट्री देता है। क्योंकि भारत और चाइना के बीच में बॉर्डर को लेके काफी डिस्प्यूट है, भारत कुछ और क्लेम करता है और चाइना कुछ और क्लेम करता है। लेकिन अगर वही बात किया जाए भारत और पाकिस्तान के बारे में तो हमारे बीच में जो बॉर्डर है ये हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक अग्रीड बॉर्डर है। इसी बीच भारत और पाकिस्तान के बीच में 1972 में शिमला अग्रीमेंट होता है, जिसके तहत हम ये मानते हैं कि अगर भारत और पाकिस्तान के बीच में किसी भी चीज को लेके अगर डिस्प्यूट होता है तो उस चीज को हम बायलैटरल तरीके से रिजॉल्व करेंगे। इसके अलावा भी अगर आप कुछ हिस्टोरिकल फैक्ट्स को अगर आप जानना चाहें तो वो ये है कि स्ट्रिक्ट बॉर्डर का जो डिमार्केशन का जो आइडिया है या जो पॉलिसी है ये बहुत ही लेटेस्ट पॉलिसी है। कह सकते हैं कि लगभग 300 साल पहले तक स्ट्रिक्ट बॉर्डर का कहीं पे कोई कंसेप्ट नहीं हुआ करता था। पॉसिबिलिटी काफी हाई था कि जम्मू एंड Kashmir के कुछ व्यापारी तिब्बत जाके व्यापार करते थे और तिब्बत के कुछ व्यापारी किसी और एरिया में जाते थे। तो जब भी किसी देश को एक डिस्प्यूट रेज करना होता है या जब भी किसी देश को कोई एरिया क्लेम करना होता है तो वो क्या करते हैं कि वो इसी टाइप का कोई रेफरेंस को निकालते हैं और ये प्रूफ करने का कोशिश करते हैं कि Kashmir, फॉर एग्जाम्पल मैं कह रहा हूँ कि Kashmir और तिब्बत के बीच में बहुत पुराने रिलेशन हैं और तिब्बत से काफ़ी लोग यहाँ पे आते थे, तो इसलिए ये एरिया हमारा है। तो कहने का मतलब है कि कुछ एक लमसम सा हिस्टोरिकल फैक्ट या कह लें कि कुछ एक तोड़ मोड़ के हिस्टोरिकल फैक्ट्स को प्रेजेंट किया जाता है और उस एरिया को क्लेम किया जाता है। ऐसा ही कुछ क्लेम करता है चाइना अरुणाचल के बारे में भी। सो इन अ वे अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें मालूम पड़ता है कि चाइना और भारत के बीच में संबंध तब तक खराब रहेंगे जब तक कि लीडरशिप चेंज नहीं होगा। और उसके बाद भी हमें कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि हम लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के आसपास अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट ना करें। अगर हमारा दुश्मन देश इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर रहा तो हमारा कोशिश है कि कम से कम उससे ज़्यादा नहीं तो उससे कम भी हम कंस्ट्रक्शन ना करें। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.